हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे RRB NTPC Bengaluru zone के कट ऑफ के बारे में। इससे पहले भी दोस्तों कई जोनों की जो कट ऑफ है वो मैं तैयार कर चुका हूँ। यदि दोस्तों आपने अदर जोन की कट ऑफ नहीं देखा है या अदर जोन की कट ऑफ आप देखना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप दोस्तों मेरे चैनल के लोगों पे क्लिक करके प्ले लिस्ट में जाने के बाद भी आप अदर जोन की कट ऑफ देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कट ऑफ मैंने किस प्रकार बनाई है, तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको जानना होगा कि बेंगलुरु में फॉर्म कितने भरे गए और टोटल वैकेंसी कितनी थी, और इसके साथ ही यहाँ पर प्रेजेंट स्टूडेंट कितने थे। और दोस्तों इसी के साथ यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो कैटेगरी वाइज है कितने फॉर्म भरे गए, कितनी टोटल वैकेंसी थी, और दोस्तों एक सीट पर कितना यहाँ पर फाइट देखने को मिल रही है। तभी दोस्तों आप यहाँ पर कट ऑफ पर सही अनुमान लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी बताते हैं, और उसके बाद आपसे यहाँ पर हम कट ऑफ पर डिस्कस करेंगे। बात करें दोस्तों आरआरबी बेंगलुरु की, तो दोस्तों यहाँ पर जो टोटल फॉर्म अप्लाई हुए थे वो दोस्तों आपके आठ लाख पैंतीस हज़ार दो सौ अट्ठासी फॉर्म अप्लाई हुए थे। बात करें दोस्तों टोटल वैकेंसी की, तो यहाँ पर जो दोस्तों टोटल वैकेंसी देखने को मिल रही है वो दोस्तों दो हज़ार चार सौ सत्तर वैकेंसी यहाँ पर जारी की गई है। बात करें दोस्तों प्रेजेंटी की, कितने परसेंट स्टूडेंट हैं जिन्होंने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है, तो दोस्तों इसका कोई भी ऑफिशियल आंकड़ा नहीं है, लेकिन दोस्तों एक अनुमान के मुताबिक पचास से पचपन परसेंट स्टूडेंट हैं जो कि यहाँ पर एग्ज़ाम दिए हैं, इसलिए दोस्तों हम लोग यहाँ पर पचास परसेंट लेकर चलेंगे। बात करें दोस्तों आठ लाख स्टूडेंट ने फॉर्म अप्लाई किया था, तो कितने परसेंट स्टूडेंट हैं जिन्होंने एग्ज़ाम दिया, तो दोस्तों यहाँ पर चार लाख सत्रह हज़ार एक छः सौ चवालीस स्टूडेंट हैं जिन्होंने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कैटेगरी वाइज। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले अपनी जो कैटेगरी आती है वो आती है you are यानी कि अनरिजर्व। अनरिजर्व की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर टोटल एक हज़ार बयालीस वैकेंसी जारी की गई थी। और दोस्तों आपको पता ही है कि RRB NTPC ने कहा था कि जितनी वैकेंसी होगी उसका बीस गुना स्टूडेंट हम सेकंड एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई करेंगे। तो टोटल जो दोस्तों you are category से क्वालिफाई होने वाले स्टूडेंट हैं वो दोस्तों बीस हज़ार आठ सौ चालीस स्टूडेंट हैं जो कि दोस्तों you are category से क्वालिफाई करेंगे। बात करें दोस्तों फॉर्म अप्लाई की, तो you are में जो दोस्तों फॉर्म अप्लाई हुए थे वो दोस्तों एक लाख अट्ठावन हज़ार नौ सौ उन्नीस फॉर्म यहाँ पर अप्लाई हुए थे।
बात करें दोस्तों प्रेजेंटी की तो दोस्तों यहाँ पर जो प्रेजेंटी आपको देखने को मिल रही है, वो दोस्तों उन्यासी हज़ार चार सौ साठ स्टूडेंट हैं जिन्होंने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है। क्वालिफाई की बात दोस्तों हम कर चुके हैं कि वैकेंसी से बीस गुना स्टूडेंट क्वालिफाई कराए जाएँगे। तो दोस्तों जब हम यहाँ पर प्रेजेंटी में क्वालिफाई जो स्टूडेंट होने वाले हैं उससे भाग दे देते हैं तो एक सीट पर दोस्तों जो हमारा आंकड़ा निकल के आता है वो दोस्तों थ्री पॉइंट एट स्टूडेंट यानी कि एक सीट पर जो फाइट कर रहे हैं वो दोस्तों यहाँ पर थ्री पॉइंट एट स्टूडेंट की फ़ाइट यहाँ पर देखने को मिल रही है, जो कि दोस्तों काफ़ी कम होती है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो कट ऑफ है वो दोस्तों थोड़ी कम देखने को मिलेगी। अब बात करेंगे दोस्तों ओबीसी कैटेगरी में। ओबीसी की दोस्तों हम बात करें तो यहाँ पर टोटल जो वैकेंसी थी वो दोस्तों छः सौ पैंसठ वैकेंसी थी। यदि दोस्तों बीस बीस गुना स्टूडेंट को हम यहाँ पर क्वालिफाई कर दें, क्योंकि बीस गुना स्टूडेंट क्वालिफाई होने वाले हैं, तो टोटल जो ओबीसी कैटेगरी से क्वालिफाई होंगे सेकेंड एग्ज़ाम के लिए वो दोस्तों तेरह हज़ार तीन सौ स्टूडेंट यहाँ पर क्वालिफाई होंगे। फॉर्म अप्लाई की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर तीन लाख पंचानवे हज़ार पाँच सौ सैंतीस फॉर्म अप्लाई हुए थे। और प्रेजेंटी की बात करें दोस्तों तो एक लाख सत्तानवे हज़ार सात सौ अड़सठ स्टूडेंट हैं जिन्होंने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है। क्वालिफाई दोस्तों तेरह हज़ार तीन सौ स्टूडेंट होने वाले हैं। जब दोस्तों प्रेजेंटी में क्वालिफाई से हम भाग दे देते हैं तो एक सीट पर जो दोस्तों आंकड़ा निकल के आता है ओबीसी का, वो दोस्तों चौदह पॉइंट नाइन स्टूडेंट का निकल के आता है, जो कि दोस्तों काफ़ी अधिक है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी अधिक देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं दोस्तों ई डब्ल्यू एस की। तो दोस्तों ई डब्ल्यू एस में टोटल जो वैकेंसी थी वो दोस्तों दो सौ पाँच वैकेंसी थी। अगर बात करें दोस्तों बीस गुना स्टूडेंट क्वालिफाई होगा तो यहाँ पर टोटल जो स्टूडेंट क्वालिफाई होगा वो आपका दोस्तों चार हज़ार एक सौ स्टूडेंट यहाँ पर क्वालिफाई होगा। फॉर्म अप्लाई की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही कम फॉर्म अप्लाई हुए थे, केवल उनतीस हज़ार दो सौ चौवन फॉर्म अप्लाई हुए थे। प्रेजेंटी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपका चौदह हज़ार छः सौ सत्ताईस स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है और क्वालिफाई यहाँ पर इकतालीस सौ होने वाले हैं। तो दोस्तों पर सीट पर जो आंकड़ा बैठता है वो दोस्तों थ्री पॉइंट सिक्स स्टूडेंट का बैठता है, यानी कि केवल और केवल यहाँ पर जो फाइट है वो दोस्तों थ्री पॉइंट सिक्स स्टूडेंट के बीच ही है। इसलिए दोस्तों ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ है वो देखने को कम मिलेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एस सी कैटेगरी की। एस सी कैटेगरी में दोस्तों हम बात करें तो यहाँ पर टोटल तीन सौ सड़सठ वैकेंसी थी और बीस गुना स्टूडेंट दोस्तों यहाँ पर क्वालिफाई होने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर टोटल जो स्टूडेंट क्वालिफाई होगा वो आपका सात हज़ार तीन सौ चालीस स्टूडेंट क्वालिफाई होगा। फॉर्म अप्लाई की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर टोटल दोस्तों एक लाख नब्बे हज़ार नौ सौ अठहत्तर फॉर्म अप्लाई हुए थे। और दोस्तों प्रेजेंटी की बात करें तो लगभग पंचानवे हज़ार चार सौ नवासी स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है। क्वालिफाई दोस्तों तिहत्तर सौ चालीस स्टूडेंट होने वाले हैं। एक सीट पर जो दोस्तों आपको फाइट देखने को मिल रही है वो दोस्तों तेरह स्टूडेंट की देखने को मिल रही है। यहाँ पर जो दोस्तों एससी कैटेगरी से कंपटीशन है वो दोस्तों थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा है। अब चलते हैं दोस्तों आखिरी कैटेगरी जिसको हम एसटी कैटेगरी कहते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमने पीडब्ल्यूडी और इसके साथ एक सर्विसमैन की जो वैकेंसी है उसको काउंट नहीं किया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एसटी कैटेगरी में टोटल वैकेंसी की। तो दोस्तों यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी है वो दोस्तों एक सौ पचासी वैकेंसी है। बीस गुना स्टूडेंट दोस्तों यहाँ पर क्वालिफाई होने वाले हैं। टोटल यहाँ पर दोस्तों जो स्टूडेंट क्वालिफाई होंगे एसटी कैटेगरी से वो दोस्तों सैंतीस सौ स्टूडेंट यहाँ पर क्वालिफाई होगा। फॉर्म अप्लाई की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर साठ हज़ार छः सौ फॉर्म अप्लाई हुए थे और अगर प्रेजेंटी की बात करें तो तीस हज़ार तीन सौ स्टूडेंट ने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है। क्वालिफाई जो होने वाले हैं वो दोस्तों सैंतीस सौ स्टूडेंट क्वालिफाई होने वाले हैं। एक सीट पर जो दोस्तों आपको फ़ाइट देखने को मिल रही है वो दोस्तों एट पॉइंट टू स्टूडेंट की यहाँ पर फ़ाइट जो है वो देखने को मिल रही है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैंने सभी आंकड़े थे वो आपको बता दिया कि किस कैटेगरी में कितनी यहाँ पर फ़ाइट देखने को मिल रही है, किस कैटेगरी में कितना यहाँ पर कंपटीशन है, वो दोस्तों आपने यहाँ पर देख लिया है। अब दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ जो आपके सामने दिख रही है, ये पीडीएफ चाहिए आपको तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप इस cut off PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों आप यहाँ पर ये बताइएगा कि आपके अनुसार यहाँ पर कट ऑफ कितनी जा सकती है और इसके साथ ही दोस्तों आपके जो नंबर हैं वो कितने बन रहे हैं। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर अब हम बात करेंगे कट ऑफ के बारे में। तो दोस्तों मेरे अनुमान के अनुसार जो मेरा अनुमान है, मेरे अनुसार जो कट ऑफ है वो दोस्तों आपके सामने आ चुकी है। आप देख सकते हैं कि मेरे अनुसार जो कट ऑफ है वो इतनी जाने वाली है। यदि दोस्तों आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों आप सेकंड एग्ज़ाम की तैयारी कर लीजिए, आपका सेकंड एग्ज़ाम में नाम आने वाला है और आपको सेकंड एग्ज़ाम में बैठने का मौका मिलेगा। अगर दोस्तों इससे एक दो नंबर आपके कम भी बन रहे हैं तो भी दोस्तों कोई बड़ी बात नहीं है, आप तैयारी कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आप तब भी सेकेंड एग्ज़ाम में आसानी से बैठ पाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों कट ऑफ पे। यहाँ पर दोस्तों मेल एंड फीमेल की एक साथ कट ऑफ बनाई है। आप कहेंगे क्यों, तो दोस्तों यहाँ पर फीमेल की कोई भी वैकेंसी रिज़र्व नहीं थी, इसलिए दोस्तों जो यहाँ पर कट ऑफ है वो दोस्तों लगभग सेम जाने की उम्मीद है, क्योंकि दोस्तों फीमेल का जो नंबर है वो मेल के साथ ही कट ऑफ बनाया जाएगा, इसलिए मेल और फीमेल की जो कट ऑफ है वो सेम जाएगी, कम ज़्यादा नहीं जाएगी।
बात करें दोस्तों जनरल कैटेगरी की कट ऑफ कितनी जाएगी, यानी कि you are unreserved की, तो दोस्तों लगभग तिरपन से छप्पन नंबर अगर आपके बन रहे हैं तो आप ये समझ लीजिएगा कि आप सेकेंड एग्ज़ाम देने वाले हैं। ओबीसी की बात करें दोस्तों तो ओबीसी की यहाँ पर जो कट ऑफ है वो दोस्तों बावन से चौवन के आसपास जाएगी। बात करें दोस्तों ईडब्ल्यूएस की, तो दोस्तों यहाँ पर ईडब्ल्यूएस को जो कट ऑफ जाने वाली है वो दोस्तों अड़तालीस से पचास जाने वाली है, या दोस्तों इससे कम भी जा सकती है। अब बात करें दोस्तों एससी कैटेगरी की, तो दोस्तों यहाँ पर एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो दोस्तों आपको पैंतालीस से अड़तालीस नंबर के बीच में देखने को मिलेगी, या दोस्तों एक से दो नंबर कम भी हो सकती है। बात करें दोस्तों S C S T category की, तो दोस्तों एस टी कैटेगरी में जो कट ऑफ है वो दोस्तों चालीस से बयालीस से चवालीस के बीच में देखने को मिलेगी, या दोस्तों एक दो नंबर आगे पीछे भी हो सकती है। तो टोटल दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको अपने अनुसार कट ऑफ बता दिया। अब आपको दोस्तों केवल मुझे इतना बताना है कि जो मैंने कट ऑफ आपको बताया है ये अनुसार सही, ये जो कट ऑफ बताया है ये आपके अनुसार सही बताया है या गलत बताया है, क्योंकि दोस्तों आप लोग जो कमेंट है वो नहीं करते और आप ये नहीं बताते कि आपके अनुसार ये जो कट ऑफ है वो सही है या नहीं है। तो दोस्तों एक बार ज़रूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों हम मेहनत करते हैं तो आपका दोस्तों दो सेकंड अगर आप कमेंट करने में लगा देते हैं तो दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि आगे के आने वाली सभी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।